लगभग छः श्लोक तक छोटे श्लोक है, अनुष्टुप है। सातवां श्लोक बहुत ही महत्वपूर्ण है, जहाँ से कथा शुरू होती है कि राजा जो है वो आश्रम में प्रवेश करता है एक मृग का पीछा करते हुए, और उस मृग की जो मनोभाव है उसको कवि ने बहुत ही सुंदर रूप से स्रग्धरा छंद में कहे हैं, जो मैंने आपको पहले भी छंद पढ़ाते हुए बताया था। बहुत सुंदर श्लोक है जिसको हम गा सकते हैं छंद के माध्यम से, क्योंकि छंद जो है वो गीत ही है और ये काव्य गीतात्मक है। ग्रीवा भंगाभिरामं मुहुरनुपतति स्यन्दने बद्धदृष्टिः पश्चार्धेन प्रविष्टः शरपतन भयाद भूयसा पूर्वकायम् दर्भैरर्धावलीढैः श्रमविवृतमुखभ्रंशिभिः कीर्णवर्त्मा पश्योदग्रप्लुतत्वाद् वियति बहुतरं स्तोकम् उर्व्यां प्रयाति। ये स्वभावोक्ति अलंकार का बहुत ही सुंदर उदाहरण है, जिसमें भयभीत मृग के स्वाभाविक मनोदशाओं का वर्णन है। जब राजा रथ पे सवार होके आश्रम की सीमाओं में प्रवेश करता है तो वो मृग का पीछा करता है और वो मृग कैसे डर रहा है, इसका बहुत ही सुंदर विवेचन यहाँ किया गया है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट श्लोक है। मृग की जो मनोदशा है, अगर हम इसका अन्वय करते हैं तो वो राजा सूत को बोलता है, जो सूत उसका रथ चला रहा है, कि देखो ऐसा लगता है कि इस हरिण द्वारा हम काफ़ी दूरी तक खींच लाए गए हैं, अर्थात यह हम लोगों को बहुत ज़्यादा दूर ले आया है। मृग के पीछे पीछे भागते भागते जो रथ है वो आश्रम की सीमाओं में प्रवेश करने लगा है। पश्य अनुपतति स्यंदने, देखो तो जरा पीछे दौड़ते हुए रथ पर, स्यंदन यानी रथ जो सप्तमी विभक्ति एक वचन में है, मुहु बार बार, ग्रीवा भंगाभिरामम, ग्रीवा यानी गर्दन के भंग यानी मोड़ने से, अभिराम यानी सुंदर, तो गर्दन के मोड़ने से सुंदरता पूर्वक, बद्ध दृष्टि एकाग्र दृष्टि से देखता हुआ, शरपतन भयात, शर यानी बाण, भयात यानी भय से, भय में पंचमी विभक्ति है, भित्रार्थानाम भय हेतु, ये आपका सूत्र है पंचमी विभक्ति का, कि बाण लगने के भय से भूयसा यानी बहुत अधिक, पश्चार्धेन शरीर का जो पिछला आधा भाग है वो ऐसा लगता है कि पूर्व कायम शरीर के आगे के भाग में प्रविष्ट प्रविष्ट है यानी प्रविष्ट हो गया है। प्रउपसर्ग विष धातु तप्रत्यय श्रम विवृत मुख भ्रंशी भी थकावट के कारण खुले हुए मुख से गिरने वाले। दर्भई, दर्भ जो है कुश, कुश ऐसी घास होती है जो मृगों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है। कीर्ण वर्तवा, कीर्ण यानी बिखेरना, वर्तमनी यानी रास्ता जिसका मार्ग भर गया है ऐसे कुशों से। उदग्र प्लुतत्वाद, उदग्र मतलब ऊंची ऊंची छलांग भरने के कारण, वियति, वियति अर्थात सप्तमी विभक्ति आकाश में, बहुतरम बहुत ज़्यादा, और ऊर्व्याम यानी पृथ्वी पर स्तोकम थोड़ा थोड़ा प्रयाति चलता है, दौड़ता है। कितनी सुंदर उस हिरन की मनोदशा का वर्णन है कि जब कोई हमारे पीछे, कभी यही सोचो कि गली में हमारे पीछे कुत्ता पड़ गया और हम कुछ खा रहे थे और खाते खाते जब हम दौड़ते हैं तो हमारी सांसें भर जाती है और हम इतना तो तेज दौड़ते हैं कि हमारे मुंह में से जो खाना है वो गिरता है। इसी तरह से जो हिरन है वो जब पीछे, उसके पीछे कोई आ रहा है तो वो अपने जो डग हैं उनको इतना ज़ोर से आगे तेज दौड़ता है कि ऐसा लगता है कि जैसे आकाश में ज़्यादा और पृथ्वी पर कम। और उस जो घास जो उसको बहुत पसंद थी खा रहा था, तो सांस जब हमारी चलती है तो हमारे मुंह से कुछ टुकड़े जो है, तिनके टुकड़े वो गिरने लगते हैं ज़मीन पर। तो लगता है कि पीछे दौड़ते हुए रथ पर बार बार गर्दन को मोड़कर कोई देखते हैं कि जब हमारे पीछे कोई पड़ा हुआ था, चाहे वो चोर हो कुत्ता हो, तब हमारी गर्दन बार बार पीछे पीछे देखती है कि अरे कहाँ तक पहुँचा, अरे कहाँ तक पहुँचा। तो ऐसे बार बार गर्दन को मोड़कर सुंदरता के साथ एकाग्र दृष्टि से देखने वाला बाण लगने के भय से अपने शरीर कि उसको लगता है कि मेरे शरीर पर बाण लग जाएगा, इस भय से पीछे का भाग आगे बहुत अधिक शरीर के अगले भाग में प्रवेश कर, ऐसा लगता है पीछे के भाग में अगला भाग सिमट रहा है, ऐसा लगता है। और थकावट जो उसको दौड़ने से हुई है उससे उसका मुंह खुल गया और खुले मुख से आधे चबाए हुए दर्भांश मार्ग में गिरते जा रहे हैं और उन्हीं से मार्ग व्याप्त हो गया है। इस प्रकार डर, डर के कारण, भय के कारण ये मृग ऊंची ऊंची छलांग भर रहा है, तो जिससे ऐसा लगता है कि मानो आकाश में ही अधिक चल रहा है और पृथ्वी पर उसके बहुत ही कम पांव पड़ रहा है। इतनी सुंदर जो वर्णन है स्वाभाविक, वो कवि कालिदास ही कर सकते हैं, जिनकी उपमा भी सुंदर है। उपमा कालिदासस्य ऐसा भी कहा जाता है। यहाँ जो रस है वो भयानक रस है। भय जो है हमारे आठ रसों में भयानक रस का श्रेष्ठ उदाहरण है, स्वभावोक्ति अलंकार का श्रेष्ठ उदाहरण है और श्रद्धा छंद का श्रेष्ठ श्रेष्ठ उदाहरण है। तीनों ही उदाहरणों, तीनों ही चीज़ों के लिए ये उदाहरण सर्वश्रेष्ठ है। व्याकरणात्मक टिप्पणी अगर हम देखें तो इसमें आपको जो अच्छे लगे उसमें बहुत सारे सप्तमी के शब्द हैं, स्यंदने है, व्यति है और है ना जो दूसरे श्रम विवृत मुखभ्रंशी भी है उसमें आपको समास कर सकते कि श्रम श्रमेण विवृतात् मुखात भ्रंशिनः तैः अर्धावलीढ़, ये सारे तृतीय बहुवचन के शब्द हैं, अर्धम अवलीढ़ाः तैः, ये आपकी व्याकरणात्मक टिप्पणी है। और विशेष में आप कह सकते हैं कि कालिदास के सर्वश्रेष्ठ उदाहरणों में से ये एक उदाहरण है। तब सूत कहता है कि ऐसा लग रहा है कि हम चलते चलते शीघ्र ही अपनी वापस से इस पुनः हम अच्छी भूमि पर लौट आएँगे। जो अभी हम तेज हमारा रथ का वेग है, इसको देखते हुए वो सूत कहता है कि अरे देखो देखो, जैसे ही हम यहाँ पर रथ पे दौड़ रहे हैं तो ये जो घोड़े हैं, इन घोड़ों की भी जो मनोदशा है, इन घोड़ों की या इस रथ की, वो किस प्रकार से जैसे ही मैं अगर रथ रोकता हूँ, रथ की गति को धीमा करता हूँ, तो वो गति धीमी करने के बाद ये जो सारी चीज़ें हैं वो कैसी लग रही है, इसका बहुत ही सुंदर वर्णन है। ये भी स्वभावोक्ति अलंकार का एक सुंदर सा उदाहरण है। इसके अलावा वसंत तिलका छंद का भी बहुत सुंदर उदाहरण है, जिसमें चौदह वर्ण होते हैं। उक्ता वसंत तिलका जब जा गो तब जा जगौ गह, तो आपको पता है ये अपन पढ़ चुके हैं, इम्पॉर्टेंट श्लोक है। मुक्तेषु रश्मिषु निरायत पूर्व काया निष्कंप चामर शिखा निभृत ऊर्ध्व कर्णः आत्मदत्तै अपि रजुभिर्लंघनीया धावन्ति अमी मृग जवाक्षम एव रथ्यः। कल्पना कावी कालिदास की ऐसी है कि अगर हम आंख बंद करके उनकी कल्पनाओं को देखें तो लगता है कोई वीडियोग्राफी चल रही है।
कि किस प्रकार से मुक्तेशु रश्मिषु निरायत पूर्वकाया, कि जैसे ही रश्मियाँ रश्मियाँ मुक्त की गई, मुक्त रश्मिषु मुक्तेशु जो है वो सती सप्तमी है, एक के बाद दूसरी सप्तमी। रश्मियाँ यानी लगाम, घोड़ों की जो लगाम है उनको जैसे ही मुक्त किया, ढीला किया, तो उनकी जो काया थी निरायत पूर्व काया, उनके शरीर का पूर्व भाग पूर्णतया फैल गया लगभग। कि जैसे ही इन रस्सियों को ढीला किया, सूत कहता है कि देखो देखो राजा, राजा जी, जैसे ही मैंने इस घोड़ों का को रस की रस्सियों को ढीला किया, ये तीव्र गति से दौड़ने लगते हैं। तो दौड़ने के कारण इनके जो शरीर के आगे का भाग है वो पूरा फैल गया। हम कल्पना करके इसको देख सकते हैं। और क्या हुआ कि निष्कंप चामर शिखा, जो कलंगी दौड़ने के कारण उसके मस्तक पर शोभा के लिए बांधी गई, वो कलंगी के अग्रभाग भी एकदम निश्चल और शांत हो गए। क्योंकि दौड़ते हैं तो वो हिलते डुलते रहते हैं, लेकिन जैसे ही वो रुकने लगे हैं तो वो भी शांत हो गई है। निर्भृत ऊर्ध्व करना, यानी जो कान है उसके दोनों, वो भी खड़े और निश्चल हो गए। वो एकदम से कान जो है दौड़ दौड़ रहा था तो उसके कान निश्चल नहीं थे, लेकिन जैसे ही वो खड़ा हुआ उसके कान भी खड़े हो गए हैं। आत्मोद्धते अपि, जब वो दौड़ता है तो अपने ही द्वारा जो उड़ाई गई रजो भी धूलियों के जो कण है, मिट्टी के जो कण है, मान लो अलंघनीय, जो उल्लंघनीय नहीं है, यानी इतना तेज दौड़ रहे हैं कि इनके खुरों से उठाई हुई धूली भी इन्हें स्पर्श नहीं कर पाती। जब तक धूली उड़कर इनके पास पहुँचती है, ये उससे भी आगे निकल जाते हैं। तो ऐसा लगता है कि ये अमीरथ्या, ये जो मृग है, ये, ये जो रथ है, ये जो घोड़े हैं रथ्या, मृग जवाक्षमया इव धावंती, कि मृग के वेग को नहीं सहन करने के कारण मानो ये तेज दौड़ रहे हैं। इस प्रकार इस पद्य में वसंत तिल का छंद है। और व्याकरणात्मक टिप्पणी में एक और बात है कि जब हम श्रृंगार रस का प्रयोग करते हैं या पूरी श्लोकों में, या यहाँ पर हम ये भी रस में देखा जाए तो एक शांत रस जैसा हम उसमें देख सकते हैं। तो इन रसों के साथ साथ इनके गुण और इनकी रीतियाँ भी हम जान सकते हैं कि जितने सरल रस हैं, सरल से आ, मतलब ये है कि जितने जो शब्द हैं उनमें सरलता है तो उनमें ओज, प्रसाद और माधुर्य गुण में से माधुर्य गुण का प्रयोग होता है और रीतियाँ भी वैदर्भी, गौड़ी और पांचाली में से वैदर्भी रीति का प्रयोग होता है। जहाँ पर सॉफ्ट शब्द कह सकते हैं जिनको कि जितने कोमल शब्दों का प्रयोग होता है तो वहाँ कोमल रीति और कोमल गुण होता है। उसके बाद नवा श्लोक भी इम्पोर्टेंट है कि राजा कहते हैं कि सत्यम अतिथ्य हरितः हरिंश्च वर्तन्ते वाजिनः। ये मेरे घोड़े सूर्य और इंद्र के घोड़े का भी अतिक्रमण कर रहे हैं, यानी उनसे भी तेज दौड़ रहे क्योंकि यदा लोके सूक्ष्मं व्रजति सहसा तद विपुलतां यद अर्धे विच्छिन्नं भवति कृत संधानम इव तत्। प्रकृत्या यद वक्रम तदपि समरेखम नयनयो नर्मे दूरे किंचित क्षणमपि न पार्श्वे रथ जवात। कि ये जो घोड़े हैं, रथ के वेग को देखने के पश्चात राजा सारथी से कहते हैं कि रथ की तीव्र गति के कारण क्या क्या हो रहा है क्या क्या स्वाभाविक स्थितियाँ हो रही है। जब हम कई बार बस में बैठते हैं और छोटे थे तो मुझे ऐसा लगता है कि जब बैठते थे बस में तो आगे हम बढ़ते जाते थे और वो सारी पीछे छूटती जाती थी। जब हम सामने देखते हैं तो बड़ी दिखती और वापस वो पीछे छोटी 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 होती जाती थी। इसी तरह से राजा कहते हैं कि रथ जवात, कि जो रथ के वेग के कारण यत आलोक जो भी वस्तु देखने में सूक्ष्मतम छोटी सी तत् वह वस्तु विपुलता विशालता को व्रजती प्राप्त हो जाती है। जो वस्तु दूर से बहुत छोटी सी दिखाई दे रही है, जैसे जैसे हम उसके नज़दीक पहुँचते हैं वैसे वैसे वो बड़ी दिखाई देने लगती है। और अर्धे विच्छिन्नम और बीच में ही कटी हुई सी कृत संधानम जोड़ दी गई सी भवती हो जाती है। कई बार ऐसा प्रतीत होता है कि वस्तु जो है पहले बीच में से कटी हुई और टूटी हुई प्रतीत होती है, परंतु तुरंत ही वो जब पास में जाते तो जोड़ी सी लगती है। इसी प्रकार दूरे, दूर से जो वस्तु प्रकृत्या वक्रम टेढ़ी, जो स्वभाव तो टेढ़ी प्रतीत होती है, वह भी नयने हो नेत्रों के लिए समरेखम, क्षण भर में ही किंचित कोई भी वस्तु समरेखम यानी सीधी प्रतीत होने लगती है। तो इस प्रकार कोई वस्तु न तो मुझसे दूर रहती है न पास रहती है, पास है तो दूर चली जाती है और दूर वाली क्षण भर में ही समीप आ जाती है। तो ये सब रथ की गति के कारण होता है। तो ऐसा ही जब हम बचपन में बस में बैठते थे तो इस तरह का अनुभव करते होंगे और आप सबने भी किया होगा कि जब हम दूर से देखते हैं तो वो छोटी छोटी चीज़ें पास में आते ही बड़ी हो जाती है, टेढ़ी मेढ़ी चीज़ें सीधी हो जाती है। तो यहाँ पर भी कवि ने रथ के वेग के कारण जो वस्तुगत परिवर्तन का स्वाभाविक चित्रण किया है तो इसलिए इसमें भी स्वभावोक्ति अलंकार है और विरोधाभास भी है, क्योंकि छोटी वस्तु तुरंत बड़ी हो जाती है और रथ की गति तेज है, इसके कारण टेढ़ी मेढ़ी सीधी हो जाती है। उत्प्रेक्षा अलंकार भी है, क्योंकि यहाँ पर कृत संधानम इव इव जो है वो यहाँ पर क्रिया के साथ आया और जब क्रिया के साथ इव आता है तब आपको पता है कि वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। उपमा और उत्प्रेक्षा में यही फर्क है कि उपमा में इव हमेशा गुणों के साथ आता है, क्रिया के साथ नहीं आता। छंद शिखरणी छंद है जो सत्रह वर्णों का है, आपको पता है। तीन हमारे सत्रह वर्ण के छंद है, शिखरणी, हरिणी और मंदाक्रांता। रसई रुद्रेश छिन्ना यमन सबलागः शिखरणी। तो आप जब आपको अगर इसका लक्षण याद होगा तो आप उसमें छंद भी लिख सकते हो। व्याकरणात्मक टिप्पणी में छोटे छोटे जो भी आपको शब्दों का प्रकृति प्रत्यय याद हो तो लिख सकते हो, विभक्तियाँ लिख सकते हो, इसकी संधियाँ लिख सकते हो या समास लिख सकते हो। तो ये वर्णन अभी रथ और रथ पर सवार राजा दुष्यंत और उसका सारथी सूत के बीच में चल रहा है। इसी बीच में वो चलते चलते ये लोग आश्रम की सीमाओं में पहुँचने जैसा संकेत इनको मिलता है कि जो भी यहाँ पर चीज़ें देखते हैं, दिख रही है, एक वैखानस मिलता है, यानी कोई मुनि, और वो उनको बताते हैं कि आप आश्रम की सीमाओं में पहुँच गए हैं। तो सूत कहता है कि आप बताओ, आपको कैसे ज्ञात हुआ कि ये तपोवन की सीमा है? बहुत सुंदर एक श्लोक राजा कहता है, श्लोक संख्या तेरह, मोस्ट इंपॉर्टेंट। निवाराः शुक गर्भ कोटर मुख भ्रष्टः तरुणामधः प्रस्निग्धः क्वचित इंगुदि फल भिदः सूच्यन्त एव उपलः विश्वास उपगमाद भिन्न गतयः शब्दं सहन्ते मृगः। तोयधारात् पथाश्च वल्कल शिखा निष्यन्देन रेखांकितः।
ये जो आश्रम की सीमा मुझे इसलिए लग रही है क्योंकि यहाँ पर सब कुछ शांत है, कोई हलचल नहीं है। मृग जो है वो आराम से पेड़ की छांव में बैठे हैं, उनको पता है कि यहाँ पर हमें मारने वाला कोई नहीं है। और इस वातावरण, शांत वातावरण को देखते हुए मुझे लगता है कि ये ज़रूर ही आश्रम में हम पहुँच चुके हैं। कैसे? तो ये देखो, तरुणाम अधः, तरुणाम यानी वृक्षों के, षष्ठी बहुवचन है, अधः यानी नीचे, वृक्षों के नीचे शुक गर्भ कोटर मुख भ्रष्टा, शुक यानी तोते, तोतों से युक्त गर्भ कोटर, तोतों के जो घोंसले हैं उन्होंने पेड़ों में कुछ कोटर यानी घोंसलों के अग्रभाग वो बनाए हुए हैं, उसमें से निवारा उनका जो धान्य है वो फैला हुआ है। इंगुदी फल भिदः, जंगल में एक ऐसा फल होता है इंगुदी नाम का जिससे तेल निकलता है और वो तेल ऋषि मुनि काम में लेते हैं। वो एक प्रकार का विशेष वृक्ष होता है, तो वो चिकनाहट के लिए ये काम में लिया जाता है तेल के रूप में। तो इनको पत्थरों से तोड़ना पड़ता है, तो जब पत्थरों से तोड़ा तो वो पत्थर भी चिकने पड़े हुए हैं। तो इस प्रकार इंगुदी के फलों को तोड़ने वाले प्रस्निग्धा विशेष रूप से चिकने उपलाह पत्थर सूच्यन्ते एव दिखलाई पड़ रहे हैं। विश्वास उपगमात, और इतना विश्वास प्राप्त करने के कारण अभिन्न गतयः, वो आराम से बैठे, कोई चाल बदली नहीं है उन्होंने। तोयाधार पथा, कौन? हिरण, जो आराम से बैठे तथा ऐसा लग रहा है कि तोयाधार पथा सरोवरों के मार्ग से वलकल शिखा निस्यंद रेखांकिता, पूरा रास्ता ऐसा लगता है कि ऋषि मुनि जब नदी में स्नान करके निकलते हैं तो वो गीले कपड़ों में ही पूरे रास्ते में से प्रस्थान करते हैं तपोवन की तरफ। तो पूरा तपोवन रास्ते में निशान पड़े हुए हैं गीली गीली रेखाओं के। तो इससे लगता है कि आश्रम में रहने वाले ऋषि निकटस्थ तालाबों में स्नान करते हैं और गीले वल्कलों को पहने हुए अपनी अपनी कुटिया में लौटते हैं, और इन गीले वल्कलों से जो जल की बूंदें टपकती रहती है तो संपूर्ण मार्ग में रेखा से खिंच खिंच जाती है। इन सारे लक्षणों से स्पष्ट हो रहा है कि आश्रम समीप ही है। तो पुनः एक स्वभावोक्ति का वर्णन, काव्यलिंग एक के बाद एक जो लगातार जो सूचनाएँ दी हैं, जो लिंग बना है आश्रम को सूचित करने का, उससे यहाँ पर काव्यलिंग अलंकार भी है। और छंद है शार्दुल विक्रीडितम। शार्दुल विक्रीडित छंद जो है वो हमारा छंद वृक्ष का श्रद्रा के बाद, श्रद्रा इक्कीस वर्ण का है तो शार्दुल विक्रीडित उन्नीस वर्ण का है, जहाँ पर बारह और सात पे यति होती है। सूर्याश्वेर यदि महासजौ सतत गाहा शार्दुल विक्रीडितम, आपको पता ही है क्योंकि ये एक ही है तो आपको इसका लक्षण भी पता है।
इस प्रकार राजा आश्रम की सीमा में पहुँचते हैं।